हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे पाल बनाम प्रिटोरिया एंड ये गेम होगा एट सेंचुरियन। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज जो भी साउथ अफ्रीका 20 में फैंटेसी खेलने वाला है उनके लिए, क्योंकि सारे पिचेस एटलीस्ट दो मैचेस यहाँ पे ऑलरेडी हो चुके हैं वो हमने देखे हैं and except for Paarl every venue हमने एक्सपेक्ट किया कि सेंट जॉर्जेस पार्क ग्क्वेबर्हा में थोड़ा सा स्लो पिच होगा बट नहीं था। हर वेन्यू पे बहुत सारे रन बने अब तक 200 प्लस इन फोर गेम्स, तो बहुत सारे रन यहाँ पे बने हैं एंड बैटर्स हैव डोमिनेटेड। इसलिए आपको अपनी लीग स्ट्रैटेजी वही हिसाब से अडेप्ट करनी पड़ेगी क्योंकि कोई भी बैटर कभी भी आके रन मार के जा सकता है। एंड अगर आपने बैटर्स भी लोड कर दी कर दिए एंड कोई दिन पे कोई बैटर ने एक खराब शॉट खेल के आउट हो गया तो आपका गेम उस सिचुएशन में भी वहीं पर खत्म हो जाएगा। So it's now a very risky tournament, so ensure कि आप वही हिसाब से अलाइन करें। एंड एक सिंपल एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको दे देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन पे मेरे पास रैसी वैंडर डस्टन कल नहीं थे, फिर भी हमने कैसे ना कैसे गेम पुल ऑफ कर लिया क्योंकि रीजा हेंड्रिक्स फेल हो गए एंड हमारे जो बॉलर्स थे ब्यूरन एंड ओली स्टोन चल गए एंड इसलिए यहाँ पे हमने गेम पुल ऑफ कर लिया। बट समझिए रीजा हेंड्रिक्स यहाँ पे चल जाते तो ये गेम वहीं पर हमारे लिए खत्म हो जाता। तो आपको यहाँ पे अब बैटर्स के साथ जाना पड़ेगा एंड अभी तक तो सेंचुरियन पर गेम हुआ भी नहीं है which is the high scoring venue. So I don't think कि कोई भी आपको एक्यूरेटली बता पाएगा कि कौन सा बैटर खराब खेलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है कि बैटर फ्रेंडली कंडीशंस है। Only the day the batter plays a bad shot वो आउट हो जाएगा, एल्स बाकी दिनों पे तो बैटर का ही ये गेम होने वाला है। So keep that in mind and जो भी हम Matchups डिस्कस करें, रिकॉर्ड्स डिस्कस करें, उसको आप ग्रैंड लीग के हिसाब से और यूज कर सकते हो, क्योंकि now it's time कि आप मिनी जीएल्स अपने बेस टीम में यूज करो एंड ग्रैंड लीग से आप जो Stats है, डेटा है, उसका रोटेशन करिए। तो चलते हैं towards the preview for this game, PC versus PR at SuperSport in Centurion. अगर आपको लगा अब तक आपने एक roller coaster of a tournament देख लिया है तो नहीं, क्योंकि सबसे ज्यादा जो बाउंस है वो सेंचुरियन पे होता है, बट सबसे ज्यादा रन लास्ट ईयर कहाँ पे बने थे? सेंचुरियन पे। So expect more high scores and चलते हैं आज के विन प्रेडिक्शन की तरफ। Pretoria Capitals is known for big hitting, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वो जीत पाए ये मुकाबला। विथ पाल कुछ वीकनेसेस है जो हम आगे डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी मैं आपको लीग्स के बारे में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। And remember to sign up for the giveaway on MyMaster11. ऐसे सिचुएशन एंड ऐसे गेम्स में गिव अवे ज्वाइन करना बहुत जरूरी है ताकि आपको आपके पास जो भी फ्री के पैसे हैं उनको आप बिल्कुल मत छोड़िए, क्योंकि गिव अवे तो बढ़ता भी नहीं है, तो you will anyway end up winning some prizes. Remember to join us at the rate fantasy cric pro on Telegram. कोई भी अपडेट्स हो तो वो मैं आपको वहीं पर बता दूंगा।
Weather report की बात की जाए तो heavy chances of rain interruption again in this game. तो दो जो कांस्टेंट थीम्स रहे हैं, एक तो rain of water rain and दूसरे हैं बाउंड्रीज की रेन। ये दो चीजें एकदम कॉमन रही है throughout this tournament till now and more of the same expected tomorrow. Not too much to discuss in the pitch report क्योंकि अगर आप जाके सेंचुरियन के लास्ट फाइव मैचेस के स्कोर कार्ड देख लो, साउथ अफ्रीका वेस्ट इंडीज का भी जो सीरीज हुआ था 200-200 दोनों टीम्स ने बना लिए। तो मैं क्या ही डिस्कस करूं पिच रिपोर्ट में एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट कि यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा बाउंस है जो हमने लास्ट ईयर देखा था, बट उसके अलावा यहाँ पे सिर्फ एक ही थीम है, runs runs and lots of runs. So that's the pitch report. अब चलते हैं एक्सपेक्टेड इलेवेंस की तरफ। मैं सिर्फ जो चेंजेस एक्सपेक्टेड है वही डिस्कस कर लूंगा। बिजॉन फोर्टीन जो एक डिफेंसिव स्पिन बॉलर है, आई थिंक वो बाहर जाएंगे इस गेम में क्योंकि एवन जोन्स एवन जोन्स के साथ साथ उनकी बैटिंग डेप्थ भी बढ़ जाएगी and they have another pace bowler. So I think Evan Jones likely to be back in the 11 and Migael Pretorius I think should be back in place of Senuran Muthusamy जिन्होंने बॉलिंग की भी नहीं in the last game and मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा पेसर उन्हें लगेगा। सो मिगेल प्रिटोरियस का रोल यहाँ पे अच्छा खासा हो सकता है। उसके अलावा जो एक्सपेक्टेड लाइनअप्स है ऑन द सिमिलर लाइंस मैं कोई चेंजेस एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। We get to the Paarl Royal straight up. Opening batsman Jos Buttler should enjoy here. अब जो भी batters off the back foot अच्छा खेलते हैं उन्हें बाउंस पसंद आएगा एंड यहाँ पे ऐसा तो नहीं है कि कोई सब कॉन्टिनेंट का प्लेयर है अच्छा खासा, ज्यादातर जो है फॉरेन प्लेयर्स ही हैं, तो सबको इस टाइप के कंडीशंस पसंद आएंगे एंड हेंस हर बैटर के पास में आप पिच पे यहाँ पे टिक ही देखोगे। So that is Jos Buttler. I think एक अच्छे प्लेयर होंगे in these conditions. At Centurion पहले खेल चुके एक मैच में सत्तर रन मारे हैं and versus Pretoria Capitals four matches 134 run. Last match में छोटा सा स्टार्ट मिला था फिर आउट हो गए थे। जेसन रॉय फॉर्म कुछ अच्छा खासा नहीं, बट एट सेंचुरियन एट मैचेस में 104 run, so not anything to talk home about. Maybe एक ग्रैंड लीग रिस्क आपके लिए, बट जिस तरीके से बॉलिंग के लिए कोई भी हेल्प नहीं रही है, I don't know कि if I am confident to drop him right off the bat. Wihan Lubbe, uh, two matches, 40 runs and one wicket against Pretoria Capitals, and at Centurion two matches, two runs. Last match में इनके सिक्स बॉलर थे एंड इस टाइप के वेन्यू पे आपका सिक्स, सेवन, एट, नाइन्थ हर बॉलर काम आने वाला है। So Wihan Lubbe should give you some contribution with the bat and with the ball. I think with the bat one down आ रहे हैं तो वही काफी है आपके लिए to pick him up. With the ball तो एक विकेट भी आपको मिल गया, कुछ ओवर्स डाल लिए, so that's a bonus. Mitchell van Buuren ठीक ठाक खेले थे in the last game, stable लगे in the middle order, but मुझे लग रहा है कि जो दिन पे टॉप ऑर्डर को स्टार्ट अच्छी मिलेगी वहां पे ये डिमोट हो सकते हैं। So that's a key concern. Grand league में बिल्कुल आप इन्हें रोटेट कर सकते हो। David Miller big finishing order player and at Centurion 20 matches में 370 रन वर्सेस प्रेटोरिया कैपिटल्स भी ठीक ठाक किया इन्होंने एंड ऐसी पिच पे बिल्कुल आप इन्हें भी लेके जा सकते हो। फेबियन एलन आई थिंक इस पिच पे अच्छे हो सकते हैं। लास्ट गेम में इनकी बॉलिंग काम नहीं आई थी एंड इनके बैट से जल्दी आउट हो गए थे, बट I am expecting कि इस टाइप के ट्रैक पे बैट के साथ भी इनका काम अच्छा खासा बन सकता है एंड स्पिन के साथ भी मे बी इनकी रिक्वायरमेंट लग जाए फॉर सम ओवर, स्पेशली अगर right handers are out there.
हैंडल पेपलुकवायो बहुत ही अच्छा लास्ट गेम था इनका, मैन ऑफ द मैच थे ऑफ द गेम, बट ये जो वेन्यू है ये इन्हें बिल्कुल भी नहीं सूट करेगा क्योंकि इनके जो कटर्स हैं यहाँ पे बैट के ऊपर आएंगे for the batter to smash off, तो वो एक बड़ी प्रॉब्लम होगी। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये परफॉर्म नहीं करेंगे, हो सकता है कि ये चार ओवर्स डालें एंड इन्हें दो तीन विकेट मिल जाएं, बट मुझे लग रहा है कि बहुत एक्सपेंसिव हो सकते हैं यहाँ पे। सो I don't know कि कितना ये यूज होंगे। एंड प्रॉब्लम एक क्या है विद द पार्ल रॉयल्स, अगर आप इन पे रिस्क भी लेना चाहो, इनके पास कोई ऐसा अच्छा खासा पेसर है ही नहीं, तो मोस्ट लाइकली ये जितने भी रन खाएं इनको ओवर्स डालने ही पड़ेंगे, स्पिन यहाँ और भी मार खाता है। So he is probably gonna end up bowling and bat के साथ भी इनका मौका आ सकता है। एवन जोन्स, आई थिंक ये इनके एक्स फैक्टर प्लेयर होंगे फॉर दिस गेम, क्योंकि एक हैवी बॉल डालते हैं with the bat down the order आके कुछ रन भी कर सकते हैं। सो एवन जोन्स पे बिल्कुल एक नजर रखिए इस गेम में, डेफिनेटली आई थिंक इन्हें पिक किया जा सकता है, अगर खेलेंगे तो डेफिनेटली मेरे साइड में रहेंगे। वर्सेस प्रिटोरिया कैपिटल्स पहले दो विकेट्स ले चुके हैं, रन्स कुछ खास नहीं अब तक। Bjorn Fortuin expecting him to go out for this game क्योंकि इस टाइप की पिच बिल्कुल इन्हें सूट नहीं करेगी, so not expecting him to play and अगर खेलेंगे भी तो मेरे साइड में इन्हें जगह नहीं मिलेगी simply based on the pitch report. Lungi Ngidi, I think अगर एक पेसर मुझे पिक करना है that will be Lungi Ngidi. अब एक जो थीम है, जो भी टीम सेकंड डाल रही है वो अंडर प्रेशर विकेट्स ले रही है, इस बात का ध्यान रखिए। एंड लुंगी एनगीडी तो बॉलिंग फर्स्ट भी डेथ में डालेंगे, सो आई डोंट थिंक आप इन पे एक चांस लेना चाहोगे। ओबेड मैकॉय डेथ बॉलर हैं, बट जिस टाइप के इनके चेंजअप्स है, जैसे मैंने कहा इस टाइप के ट्रैक पे change ups sit will sit up to be hit, so Obed McCoy को भी वो हिसाब से यहाँ से कुछ खास हेल्प नहीं मिलने वाली। तबरेज शामजी, आई थिंक ये वापस एक एक्स फैक्टर स्पिनर है, सेकंड बॉलिंग करते हैं तो जैसे मैंने कहा अंडर प्रेशर इन्हें विकेट्स मिल सकते हैं। इनकी जो टाइप की बॉलिंग है, जब ये लाइन एंड लेंथ पे डालेंगे तो इन्हें मारना उतना आसान नहीं होगा, तो डेफिनेटली इन्हें पिक किया जा सकता है। Second Dane Vilas not likely to play and remember to sign up on MyMaster11 Exchange22। कुछ टॉप ऑफर्स है इन दोनों ऐप्स पे आप सभी के लिए। प्रिटोरिया कैपिटल्स की तरफ चलते हैं। फिल सॉल्ट वापस ये वेन्यू इन्हें पसंद आना चाहिए। लास्ट ईयर फाइव मैचेस 102 रन एंड 157 का स्ट्राइक रेट, तो एवरेज थोड़ा कम है बट स्ट्राइक रेट काफी अच्छा है एंड इस साल फॉर्म में है, so I am expecting only better things. Will Jacks at Centurion two matches 126 run 203 का strike rate, so I don't think कि मैं को आपको बताना पड़ेगा कि मेरे कैप्टन यहाँ पे it's gonna be Will Jacks because of his numbers here and क्योंकि ये सिक्स बॉलर हैं तो मे बी कुछ ओवर्स भी इनसे आपको मिल जाए। टूनिस डेब्रून ठीक ठाक चॉइस है, ऑब्वियसली रिसेंटली ये कंपेटिटिव क्रिकेट कुछ खास नहीं खेले एंड एट सेंचुरियन 21 का एवरेज है, ठीक ठाक स्ट्राइक रेट है, पहले बैटिंग करते हैं तो आप इन्हें रोटेट कर सकते हो। राइली रसो लास्ट गेम में मैंने आपको कहा था इनसे दूर रहने को क्योंकि उस टाइप की पिच पे मे बी उन्हें उतना फेवरिज्म नहीं मिलता। यहाँ पे पहले बैटिंग करते हैं तो आप आग बंद करके ले लीजिएगा। सेकंड बैटिंग में मे बी फिर भी चांस लिया जा सकता है क्योंकि शामजी के सामने मैचअप है तो अंडर प्रेशर वहां पे आउट हो सकते हैं।
तो ये हुई राइली रसो की बात। कॉलिन इंग्रम ठीक ठाक पिक है, आप वापस जीएल में रोटेट कर सकते हो इन्हें, क्योंकि आपके पास इतने सारे ऑप्शंस है कि इस टाइप के लो सिलेक्ट प्लेयर को मे बी आप डायरेक्टली फिट इन ना कर पाओ। कॉर्बिन बॉश लास्ट गेम में मैंने कहा था आपको कि ये पोटेंशियल फोर ओवर्स बॉलर है, मुझे नहीं लगा था कि आके चार ओवर डाल देंगे एंड एटीन एंड ट्वेंटी ओवर भी डालेंगे। काफी अच्छी बॉलिंग की इन्होंने एंड विद द बैट भी ऑन गुड बैटिंग पिचेस ये आपको काम करके दे सकते हैं। तो ये इस गेम में वर्थ कंसिडरिंग है। उस क्रॉस को आप इग्नोर करिए, it's either a neutral और a tick for Corbin Bosch, that's an error from my side. Jimmy Neesham वापस a really good pick. First innings में अगर ये बॉलिंग करते हैं विद द बैट इन्हें मौका भी मिलेगा एंड आई थिंक इस गेम में एक ज्यादा इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी even with the ball, as spinners को कुछ खास नहीं मिलने वाला from this track. Eathan Bosch again ये ऐसे टाइप के बॉलर हैं जिन्हें ऑफ द ट्रैक बाउंस पसंद है, तो अगर एक बॉलर है जिनको मे बी ये ट्रैक पसंद आए वो होगा Eathan Bosch, as off the track इन्हें वो बाउंस सूट करेगा, प्लस इनकी जो बैटिंग भी है ऑफ द बैक फुट काफी स्ट्रॉन्ग है। So Eathan Bosch definitely worth considering. Adil Rashid I don't know वापस इस ट्रैक पे इन्हें कितनी मदद मिलेगी, that is the key question. अभी के लिए तो मेरी साइड में नहीं रहेंगे, मे बी आप जीएल में ट्राई कर सकते हो इन द सिनेरियो जो मैंने कहा था, जब सेकंड बॉलिंग में अंडर प्रेशर इन्हें कुछ कुछ विकेट्स मिल सकते हैं। डैरेन डुपरविलॉन लास्ट मैच में अच्छा किया था, पहले बॉलिंग में फिर से इन्हें कंसिडर किया जा सकता है, सेकंड बॉलिंग में नहीं लूंगा। वापस हमने लास्ट गेम में देखा कि वो जो लास्ट डेथ का ओवर था उनका काफी पिटे थे वो वहां पे, जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि इन द डेथ कुछ खास नहीं है ये, I don't know कि इन्हें वहां उस फेज में क्यों डलवाया गया था। सो डैरेन डुपरविलॉन एक ठीक ठाक चॉइस है, बट मैं कहूंगा एक ग्रैंड लीग चॉइस है। Miguel Pretorius I am expecting कि इस गेम में इनकी रिटर्न होगी in place of Senuran Muthusamy, as मुझे लग रहा है कि विथ द बैट ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, with the bat and with the ball. 52 का एवरेज रहा है in the domestic season with the bat for Migael Pretorius, तो एक ठीक ठाक चॉइस यहाँ पे इन बोथ फेजेस। वेन पार्नेल अवेलेबल रहे तो खेलेंगे, अनलाइकली टू प्ले। Matchups की बात की जाए तो similar matchups to the last game as वापस दोनों टीम्स दो दिन के अंदर फिर से मिल रही हैं। जॉस बटलर वर्सेस आदिल रशीद एक ठीक ठाक मैचअप यहाँ पे to watch out for. And pitch अगर कोई मैचअप को असिस्ट करेगी that will be Jason Roy versus Eathan Bosch, क्योंकि जैसे मैंने कहा Eathan Bosch can extract something off this pitch. So Jason Roy पे अगर आपको चांस लेना है आप ले सकते हो यहाँ पे, specially if Ethan is bowling first, and Rossouw versus Shamsi if Shamsi is bowling second. तो ये जो दो की Matchups हैं maybe they will help you out in your grand league rotations. Base team में ऑब्वियसली फिर भी quite risky to drop Roy और रसो। एंड ट्यूनिस वर्सेस फोर्टेन हमने लास्ट गेम में डिस्कस किया था, मे बी इस गेम में फोर्टेन ना खेले। अब चलते हैं हमारी So we start with the keeping section, Phil Salt and Jos Buttler, दोनों straightforward choices. David Miller and Rilee Rossouw good picks here. Rilee Rossouw and Jason Roy की मैं बात कर चुका हूँ कि किस सिनेरियो पे आप इन पे रिस्क ले सकते हो। In the allrounder section Jimmy Neesham, Will Jacks, Wiaan Lubber, Corbin Bosch, आप किसी को भी नहीं छोड़ सकते हो based on the kind of role that they have in the team. And in the bowling section Lungi Ngidi and Eathan Bosch, इनको हम लेके जाएंगे। अब Jason Roy and Rilee Rossouw पे यहाँ पे आप चांस ले सकते हो, रोटेट करके आप किसको लोगे। Fabian Allen and Andile Phehlukwayo दोनों ठीक ठाक पिक्स हैं, and more than Andile Phehlukwayo, Shamsi if is bowling second will be a even better pick. तो इन पिक्स का ध्यान रखिएगा। एंड कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो Will Jacks straight forward captaincy choice, आप नंबर्स देख चुके हो, आप ये पिच देख चुके हो, and I think Will Jacks will be the one to watch out for. Vice captaincy की बात की जाए तो I think क्योंकि कॉर्बिन बॉश पूरे ओवर्स कर रहे हैं, एक बिग हिटर एक अच्छी चॉइस है। उसके अलावा थोड़ा सेफर जाना है तो फिल सॉल्ट या जॉस बटलर दोनों ही बहुत अच्छी चॉइसेस यहाँ पे आपके लिए। तो ये हुई हमारी आज की बेस टीम। अब चलते हैं हमारे grand league option. Grand league options for this game, Wiaan Lubber और फेबियन एलन दोनों when batting first, as फिर उन्हें मौका मिलेगा यहाँ पे to score big on this venue, and Wiaan Lubber is batting one down, so very likely to bat in both scenarios. Eathan Bosch obviously because of the kind of bounce, already मैं उनको काफी प्लेयर कार्ड्स के टाइम पे डिस्कस कर चुका हूँ कि इनका इम्पैक्ट क्या हो सकता है। I select Dropper's bomb, Andile Phehlukwayo, you already know why. Batting first, bowling second, यहाँ पे Fabian Allen, Rilee and Miller will be good Grand League captaincy, vice captaincy choices. Batting second, bowling first, Neesham, and in both scenarios, Will Jacks, Jos Buttler and Phil Salt. So not much to discuss in this preview because जैसे हमें पता है कि काफी straight forward game ये हो सकता है in terms of the conditions, but obviously एक लॉटरी जैसा हो जाएगा कि कौन चलेगा और कौन नहीं। Remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram for the final teams and updates. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.